बक्सर में वैवहार नियाले के संचालन की समयावधी गर्मी के दिनों के लिए पूर्वत ही हो गई है अब नियाले मौर्निंग सिफ्ट में ही संचालित होगा यह जानकारी देते हुए जिला अधिवक्ता संग के महासचिव बिंदेश्वरी प्रसाद पांडे ने बताया कि अधिवक्ताओं को हो रही परिशानियों के मद्य नजर पत्ना उच्च नियालै से अधिवक्ता संग के पतादिकारियों ने अपील की थी एक मैसे नियालै सुभा सारे शाथ बज़े से दिनके एक बज़े तक संचालित होगा इसके लिए हम लोग पूरे बिहार से अधिवक्ता शंग द्वारा मन्य उच्छ न्याले में हम लोग आवेदन दिये थे चुकि बक्सर जीला जो है होट वेव के प्रभाव में था और उसी को देखते हुए आम अधिवक्ताओं के और वाधिकारियों के सुर्जा के लिए गर जीला दीने प्राता काली मुष्त्र नियाले चलाने के लिए एक मई से साड़े साथ बजे सुबह से अपराहन एक बजे तक का नियाले की कार्यावधी रहेगी और इसकी सुचना आदेश मन्य जीलायों सत्र नियादिश बखसर द्वारा निर्गत हो चुकी है जिए उजे प्राफ्षी है भोजनाव अकास दस बजे से साड़े दस बजे अधिवक्ताओं ने इस फैसले पर हर्स व्यक्त किया है उनका कहना है कि न सिर्फ उन्हें बलकि दूर दराज से आने वाले वाद कारियों को भी काफी परिशानी होती थी ऐसे में यह फैसला सबके लिए राहत भरा है उन्होंने कहा कि नियाले के संचालन की समयावधी बिल सकेगी वैभार नियाले के अधिवक्ताओं ने पटना उच नियाले के साथ साथ जिला अधिवक्तासंग के पदाधिकारियों का भी आभार व्यक्त किया है उनका कहना है कि जिला अधिवक्तासंग के पदाधिकारियों ने जो प्रयास किया निचितरूप से उसी का प् यदि ऐसा नहीं होता तो निश्ची तुरूप से गर्मी के दिनों में लोगों की जान तक जाने की संभाव ना थी ऐसे में यह फैसला अधिवक्ताओं तथा बातकारियों के हित के लिए बेहतर है जो की चुबती जलती गर्मी में उन्हें राहत देगा